आज का जो बारा टॉपिक है वो है आउट्पूट यूनिट हम लोग आउट्पूट यूनिट के बारे में पढ़ने जा रहे हैं तो आउट्पूट यूनिट क्या चीज होती है बेसिकली आउट्पूट यूनिट हमारा जहां पर प्रॉसेस्ट डेटा आता है यानि कि जो हमारा कंप्यूटर काम करता है उसकी बाद जो रिजर्ट होता है जो हमारी यूसफुल इंफर्मेशन होती है वो हमें जिज जिगे पर मेलती है वो हमारे लिए आउट्पूट यूनिट है अब आउट्पूट यूनिट में कई तरीके के आउट्पूट आते हैं जिसमें से मॉनिटर भी है प्रिंटर हमारा एक हाडवेर आउट्पूट यूनिट है और भी स्पीकर हमारा एक आउडियो हाडवेर यूनिट जो आउट्पुट उनिट है तो हम लोग आज इन टॉपिक्स के बारे में कवर करेंगे हम इनके बारे में पढ़ते हैं तो यहां पर हमारा जो पहला टॉपिक स्टार्ट होता है जहां पर हम लोग आउट्पुट उनिट के बारे में पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम के बारे में पढ़ना तो output unit the output device display the result of the processing of raw data that is entered in the computer through an input device input device के माध्यम से जो भी data raw data डाला जाता है वो सब output unit पर हमें दिखाई पड़ता है there are number of output devices that display output in different ways such as tags, images, hard copies in audio or video बहुत सारी devices होते हैं जिनमें हमें हमारा output मैलता है जैसे कि text images and hard copies है यह और audio के forms में है और video के forms में है तो text जो है वो हमें अगर देखा जाए तो दिखता है monitor में और hard copies में हम उसको print कर आ सकते हैं तो और कोई भी audio है वो हम speakers के तुरू सुन सकते हैं तो बहुत सारे output units हमारे पास होते हैं लेकिन अगर हम बात करें monitor की क्योंकि वो इक सबसे ज़्यादा देखते हैं तो monitors कई प्रकार के हम लोगों ने use किये जैसे कि CRT monitor, LCD monitor, LED monitor और plasma monitors तो हम इन monitors के बारे में थोड़ा सा और detail में पढ़ेंगे आगे अभी printers की बात करें तो printers में हमारे पास impact printer और दूसरा non impact printers impact printers और non impact printers तो impact printers वो printers होते हैं जहां पर media जो है वो head को touch करके काम करता है और यह थोड़े से slow होते हैं तो impact printers में हमारे दो तरीके के printers आते हैं जैसे कि character printer और line printer अब character printers में dot matrix printers और desy wheel printers आते हैं हमारा non impact printer होता है तो यह printers हैं जिनके बारे में हम detail करेंगे अभी और फिर आता है projector तो projector भी output device है जो हमारे screen को काफी बड़े size में एक परदे पे या white color की wall पर हम देख सकते हैं output अपना ले सकते हैं तो इस तरीके output devices हैं जहां पर हम monitor के बारे में बात करें तो monitor is the display unit or a screen of the computer it is the main output device that display the process data or information as a text image audio or video अभी क्या बता है कि इस monitor पर हम यह सारी informations को देखते हैं चाहे वो text की form में चाहे image की form में हो और audio कुछ monitors में speaker inbuilt भी होते हैं तो वो भी हमें सुनाई पढ़ता है वहां से और videos की form में देखते हैं लेकिन जो monitors होते हैं वो कितने प्रकार के रहे और किस-किस तरीके के monitors आए और हम लोगों ने क्या-क्या use किया है उसके बारे में पढ़ते हैं तो यहां पर सबसे पहले आता है CRT monitor CRT monitors are the based on the cathode ray tubes यह जो monitor होते हैं इन में एक picture tube लगी होती थी जिसको cathode ray tube बोला जाता था they are like vacuum tubes यह vacuum tubes जैसे ही काम करते थे which produces image in the form of video signals यह हमारी images को produce use करते थे दिखाते थे cathode ray tube produce a beam of electrons through the electron guns that strikes on the inner furoscent surface of the screen to produce images on the screen अभी यहां पर क्या होता था कि यहां पर pictures जो होती थी वह gas के form से create होती थी और fluorescent जो है means ऐसा जो colorful electrons होते थे उनके माध्यम से अलग एक pictures बनती थी जो छुटे-छुटे particles में होती थी तो इस तरीके से यह यहां पर हम लोग pictures देखते थे यह बिल्क बिल्कुल उसी methodology से काम करता था जैसे कि पुरानी TV काम करती थी तो यह format बिल्कुल उसी तरीके से था लेकिन यहां पर एक problem यह आती थी कि जो picture होती थी वो उसको अगर आप किसी दूसरे camera से cover करें तो आप देख पाएंगे कि आपको एक चोड़ी सी black lines बीच बीच में जात पाती हैं लेकिन camera उस चीज़ को पकड़ लेता था दूसरा electricity consumption का था यह काफी ज्यादा मात्रा में electricity consume करता था तो the monitor contains phosphorus dots of red green and blue colors यह क्या होता था यहां पर monitors के अंदर phosphorus dots होते थे red green और blue colors के जिन से यह pictures बनती थी these dots start to glow यह चमकने लगते थे when struck by electron beam जब इस पर electron beam पड़ती थी तो यह चमकने लगते थे this is phenomena is called cathodoluminescence यह बड़ा आजीप सा नाम है बट आप यह समझ लेजए कि cathode tube का जो अपना एक property होती थी उसको यह बोला जाता है तो उसके कारण क्या होता था है कि जैसे आप देखते कि layers होने के कारण कभी कभी rainbow create होता है साथ रंग का एक rainbow में दिखाई पड़ता है तो वो जो rainbow जैसे बनता है उसी तरीके से यहां पर क्या होता था कि जब beam जब light उस पर बनती थी तो यह जो red, green और blue color के जो dots होते थे जो phosphorus dots होते थे यह pictures creation का का काम करते थे तो यहां पर हम लोग इस तरीके से यहां पर जो images आती थी, the main component of the CRT include the electron gun assembly यहां पर जो उसका main component होता था CRT का, वो electron gun assembly होती थी और deflection plate assembly, or fluorescent screen, glass envelopes and the base, यह सब मिला करके picture tube के बनती थी, तो the front of the screen on to which image are produced is called the face plate, जहां पर हमें आगे की तरफ से जहां पर picture दिखाई पड़ती थी, जहां पर picture create होती थी, वो कहलाती थी face plate, और यह fiber optic की बने हुए होती थी, fiber optic, fiber optic आज की डेट में बहुत अच्छा सा example है, आप देख सकते हो, कि आप market में कभी जाओ, तो कहीं पर जमीन में, एक गुल्दस्ता छोटा सा लगाए लोग बैठे होते हैं, और उसमें light जो है, पूरी white color के fiber optics होती है, जिसमें light बिल्कुल किनारे जाके बिंदी की रूप होता है, वहाँ पर जाके वह light रुकी दिखाई पड़ती थी, और वह हमें बड़ा अच्छा सा गुल्दस्ता दिखाई पड़ता है, तो वह जो fiber optic का concept है, उसी तरीके से यहाँ पर काम होता था, light से हमारी picture create होते थी, तो there are three electron beams that strikes the screen, red, green, blue, यहाँ पर क्या होता था, लाल, हरी और नीली जो है electron beams होती थी, जिनके कारण screen पर image create होती थी, so the colors which you see on the screen, the blend of red, blue and green lights, यह इन तीनों colors का मिल करके, हमें एक picture एक screen create होती थी, जो दिखाई परती थी, the magnetic field guides the beam of electrons, although the LCD have replaced the CRT monitors, CRT monitors are still used by the graphic professionals, because of their color quality, अभी होता क्या था, कि जो, जो यह beam होती थी, उसको, जो magnetic field होती थी, वो guide करता था, कि किस तरीके से, वो, कितने lights, किस color की create करेगा, और वो मिल करके, मिल सारे colors, जब blend होते थी, तो blend होकर के, हमें बिलकुल एक picture, एक colorful picture दिखाई परती थी, आज भी जो graphics के काम करने वाले जो multimedia के काम करने वाले professional लोग से, वो आज भी CRT monitors का ही use करते, क्योंकि जो color quality, हमें CRT monitor दे सकता था, जो real colors हमें वो दे सकता था, वो साइध आज की date में, हमें, आज के जो monitor से, वो नहीं दे सकते थे, तो वो आज भी लोगी use करते, क्योंकि उसका color और जो printing का color आएगा वो लगबल लगब सेम होता है, कभी कभी क्या होता है, कि हमें blue color बहुत प्यारा यहां पर दिख रहा होता है, लेकिन screen पर दिखने के बावजूद, जब वो print होता है, तो या तो ज़्यादा dark होता है, या ज़्यादा light होता है, तो ये फरक उन monitors में नहीं होता था, क्योंकि वहाँ पर क्या होता है, कि जो 3 colors होते थे, उनसे ही सारे colors बनते थे, तो ये आपके CRT monitors थे, अब हम आते है LCD monitors की तरफ, LCD monitor is a flat panel screen that is compact and light weighted as the compared to CRT monitors, अगर हम CRT monitors से comparison करें, तो जो हमारा LCD monitor होता था, वो flat panel है, बिल्कुल चप्टे वे आगे से, पतले से panel है, और ये बहुत light weight होत होते हैं, पतले भी होते हैं, CRT monitors थोड़े भारी होते थे, इनको उठाना भी थोड़ा सा tough होता था, it is based on liquid crystal display technology, ये जो LCD monitors है, यहाँ पर जो technology use होरी हो LCD, LCD का ही full form है, liquid crystal display, which is used in the screen of laptops, tablets, smart phones, etc, हम आज की रिट में, जो smart phones से इस्तामाल करते हैं, tablets से इस्तामाल करते हैं, इन सब की screen, LCD screen होती है, और वो सब liquid crystal display से बनता है, an LCD screen comprises two layers of polarized glass with a liquid crystal solution between them, यहाँ पर क्या होता है, कि दो glass होते हैं, उनके बीच में, एक liquid crystal solution है, जो भरा होता है, और जिस से ये screen को create करते हैं, यानि pictures को create करते हैं, जब इनके बीच से कोई भी light पास होती है, तो when the light passes through the first layer, an electric current aligns the liquid crystals, जब पहले glass से हमारी कोई light पास होती है, तो क्या होता है, कि एक electric current जो होता है, वो liquid crystals को align करता है, और pictures को develop करता है, the aligned liquid crystals allow a varying level of light to pass through the second layer to create image on the screen, तो यहाँ पर क्या होता है, जब यह aligned होते हैं, तो जो crystal से जब वो aligned होते हैं, तो वो क्या करते हैं, यह एक second layer पर image को create करते हैं, आप कभी देखे कि आपने कोई सी से का कोई ऐसा material paper weight type का उठाया हो, जिसके अंदर कोई किसी भी तरीके का liquid भरा हो, और आप एक तरफ से torch डालिए, और torch की light डालिए, और उसको देखिए अगर आप उसको आँख से, तो आप देखे कि उसके अंदर आजी कितनी साकडो अलग-अलग color की lines दिखाई पड़त है, तो LCD screen has a matrix of pixels that display the image on the screen, old LCD had passive matrix screens which individual pixels are controlled by sending a charge, अब यहाँ पर क्या बता है कि यहाँ पर इसको electronically controlled किया जा रहा है, और हर crystal में कौन सा crystal light को pass करेगा, यह सब चीज़े सब control करिया जा रहे हैं, और एक picture को create, एक अच्छी पिक्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च को create कराने के लिए, यह पूरी controlling करी गई है, इसकी PCBs के तरो, तो a few left each second that made screen appear bloody when the image moved quickly on the screen, और यह होता क्या है कि आपने image, एक video जो हमें दिखता है, actual में, वो numbers of images होती है, जो बराबर are ही होती है, तो यह क्या करता है, वो हलकी सी pictures को blood करता है, जब तक दूसरी screen आती है, लेकि इस चीज़ को नहीं पकड़ पाता है, और हमें video दिखता है, लगता है कि हाँ video चल रहा है, लेकिन कभी कभी जब आप देखे कि जब आप YouTube देख रहे हों, ऐसा कुछ देख रहे हों, और जब आपका internet section काफी slow चल रहा हो, तो आप देखे pictures को हटती है, तो वहाँ पर अलग Modern LCDs uses active matrix technology, आज की डिट में जो LCD आ रही है, वो AMT का इस्तमाल करती है, and contain thin film transistors, जिसको TFT, यानि के thin film transistors बोला जाता है, with capacitors, आज की डिट में जो modern LCD है, वो AMT, TFT और capacitors का इस्तमाल करके pictures को create करता है, This technology allows pixels to retain their charge, अब यहाँ पर क्या होता है, कि छोटे छोटे से pixels हैं, और यह इतने million millions की तादाद में हैं, कि इसमें जब charge create होता है, तो pictures हमें दिखाई पड़ता है, तो इसके कारण क्या होता है, कि जब कोई blurry image आती है, या image एक दूसरे के पास, जब उससे pass हो रही होती है, त तो यहाँ पर LCD जो pictures create करता था वो इस तरीके से था, बट, power efficiency की अगर हम बात करें, तो LCD की CRT monitor से काफी कम power consume करता था, अब उसके बाद अगर हम बात करें, तो LED monitors आए, LED monitors, the LED monitors is an improved version of LCD monitors, LCD monitors से भी बहुत improved रहे आपके LED monitors, it has also a flat panel display and uses liquid crystal display technology, like LCD monitors, यह भी flat panel है, और यह भी LCD यानि liquid crystal display technology का इस्तमाल करते हैं, लेकिन difference क्या है, the difference between them lies in the source of light to backlight the display, यहाँ पर अंतर यह है कि जो हमारा source light है उसका, और जो backlight पे screen पे backlight जाती है, उसका, the LED monitors has LED panel and each panel has several LED backlight to display, यहाँ पर क्या है कि हर LED monitors के पास बहुत सारे LED panels होते हैं, और हर panel backlight से display को create कराता है, where is the LCD monitors use cold cathode fluorescent light to backlight the display, जबकि जो LCD monitors होते हैं, उसमें picture creations के लिए fluorescent light होती थी पीछे की तरफ, जिससे जो backlight monitors को, मिस पीछे से रोशनी दे करके pictures को create कराता था, तो modern electronic devices such as mobile, LED, laptop and computer screens, यह सब आज जो इस्तमाल करते थे, वो LCD होते थे, लेकिन अब LCD की जगे पर यह सब LED का इस्तमाल करने लगे, जैसे की picture quality और अच्छी मिल सके, तो LED display as it not only produce more brilliance and greater light intensity, but also consumes less power, तो LED जो display है, वो LCD की comparison में बहुत अच्छी picture quality देता है, लेकिन साथ में जो इसका एक और बहुत अच्छा picture है, वो यह है, कि यह LCD monitor से भी बहुत कम power consume करता है, बहुत कम electricity consume करता है, plasma monitors के अगर हम बात करें, तो plasma monitors is also a flat panel display, plasma monitors भी flat panel display, that is based on plasma display technology, जो plasma display technology को use करते है, ठीक है, अब यह क्या होता है, it has small tiny cells between two glasses panel, यहां पर दो glass हैं, उसके बीच में बहुत सारे cells हैं, जो दो glasses के बीच में, these cells contain mixture of noble gases and small amount of mercury, इसके अंदर mercury और बहुत सारे gases का mixer है, ठीक है, when voltage is applied, gas in the cell turn into plasma and emits ultraviolet light, जब इसके अंदर charge दिया जाता है, जब इसके अंदर electricity का power आता है, जब voltage आती है, तो यह cells क्या होते हैं, यह plasma और ultraviolet light में create हो जाते हैं, जिससे की screen के उपर picture को बनाते हैं, तो the screen is illuminated by the tiny bit of plasma, जिससे की picture छुटी छुटी प्लाजमा cells के थूँ बनती हैं, जहां पर gas का चार्ज हो रहा है, तो plasma की pictures भी liquid crystal display की तरह होती हैं, उनसे ज़्यादा बहतर होती हैं, और यह आपको एक सबसे अच्छी जिस प्रोवाइड करता है, कि आप अगर इसको side से भी द ज़र आएगी, ठीक है, तो also wide viewing angle than LCD, LCD में आप side से देखोगे, तो picture black होती चली जाएगी, LED में और plasma में ऐसा नहीं होता है, तो plasma monitors provides high resolution, जिनका resolution 1920 pixels से 1080 pixels तक होता है, यह HD quality बोली जाती है, और excellent contrast ratio, contrast ratio भी इसका बहुत अच्छा है, और wide viewing angle हो ही गया, और साथ में जो refresh rate होता है, जब video देखते हैं, तो एक के बाद एक के बाद एक picture जो आ रही हो, frame rate बहुत refresh rate इतना जल्दी है, कि आपको blurring कहीं पे भी नजर नहीं आएगी, thus they offer unique viewing experience while watching action, movies, sport, games and more, अगर हम plasma पे यह सारी चीज़े देखते हैं, तो हमें बहुत अच्छा experience मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर refresh rate इतना अच्छा है, pictures इतनी अच्छी तरीके से create हो रही है, कि हमें कहीं पर भी जर्क या इस तरीके की चीज़े नहीं नजर आती है, तो plasma technology भी बहुत अच्छा technology है, तो जब बड़ी monitors की बात करी जाए, तो वो plasma monitors भी होते हैं, तो अभी यहाँ पर दूसरा हमारा hardware output device आ रहा अभी क्या होता है कि printer जो है hard copies की रूप में हमारे process data को देता है, output को देता है, और वो user को image, text और भी बहुत सारी information paper पे print करके देता है, जो भी आप जिस तरीके का printer का इस्तमाल कर रहे हैं, लेकिन printer को दो category में बाटा गया है, एक impact printer और एक non impact printer, अभी impact printer क्या होता है, impact printer uses hammer to print the character और image on the paper, अभी impact printer या तो ऊपर की तरफ से कोई hammer जो click करकर की print कर रहा हो, या कोई head, cartridge जैसी head, ठीक है, जिसको वो चला चला करके print कर रहा हो, इस तरीके से paper के ऊपर character और image को बनाते हैं, hammer और print head strikes presses on the ink ribbon, ये जो होते हैं, ये ink ribbon के ऊपर strike करते हैं, जिसकी वज़े से paper जो character और images paper पर print होते हैं, अभी इसमें जो printers आये, जो काफी चले, उसमें दो तरीके के printers हैं, एक character printer है, और एक line printer है, character printer है, एक बार में एक single character को print करते हैं, और इनके ऊपर एक head होता है, जिसके ऊपर एक hammer होता है, जो इनको click करता है, टाइप, टाइप मशीन अगर आपने देखा जाते हैं, तो क्या होता है, एक नीचे से एक पूरी क्यूटती है, जा करके ribbon के ऊपर जा करके, चोट करती है, मिन्स click करती है, और वो ribbon उस key पे अक्षर print होते हैं, और वो ribbon में जा करके click होते हैं, और ribbon से black अक्षर paper पे print होते हैं, ये ठीक उसी तरीके से काम करता है, ठीक है और ये एक बार में कोई line नहीं print करता है ये एक करेंटर को एक करेंटर को प्रिंट करते हैं और इसकी वज़े से ये low speed printer है तो करेंटर प्रिंटर के जो दो प्रिंटर है जो बहुत ज़्यादा चले आज के टाइम पे वो एक dot matrix printer है dot matrix printer dots के रूप में letters को create करता है ठीक है और ये सरकारी विभाग में आज की rate में बहुत ज़्यादा चलते हैं जहां पर printing की बहुत ज़्यादा जरूरत होती है आप जाते हैं आप देखते हैं वह एक printer लगता है और किर करके आवाजे आती है और उसके बाद paper पे printer print कर देता है त dots की रूप में print कराने का है इस pattern are produced by striking the ink soaked ribbon against the paper with a print head अभी क्या होता है कि ribbon होता है बीच में जिसके उपर जो head होता है वो strike करता है जिसकी वज़े से paper पर print होता है तो print head contains pills produce a pattern of dots paper to form the individual character यहां पर क्या होता है कि जो print head होता है उसमें pins होती है जिसके जरीए pattern of dots को create करता है और उसमें से ink निकल करके paper पर print होती है जिससे कि हमारा एक single character print होता है the print head of a 24 pin dot matrix contain more 9 pin than a 9 pin dot matrix अभी क्या होता है कि यहां पर हमारे पास 24 pin dot matrix और 9 pin dot matrix प्रिंटर्स आते हैं जो ज्यादा पिन dot matrix और उसमें से ज्यादा पिन dot matrix और उनके ज्यादा अच्छे दिखाई पड़ते हैं कि वहां पर पास पास में अगर dots लगा करके कोई चीज भरी गई है तो वो आपको देखने में अच्छी लगेगी to produce color output the black ribbon can be changed with the color strips अब इसमें हम अगर इसको color printer की तरह से print करना चाहे तो यहां पर जो ribbon होता वही color अलग-अलग colors के ribbon लगा करके हम प्रिंट करते हैं लेकिन वो single character को color करते हैं ना कि कोई image create करते हैं dot matrix की speed जो होती है वो 200 से 500 character per second को print करने की है तो यह तो यह slower printer होते हैं बहुत fast printer नहीं होते हैं इसके बाद डेजी विल printer भी एक करेक्टर printer है जो की character की तरह से प्रिंट करता है डेजी विल printer को invent किया था डेविड एसली साहब ने ठीक है जो एक company के लिए data systems के लिए develop किया गया था और it consists of wheel or disk has spokes extensions and look like a daisy so its name daisy wheel printer जो daisy का fool होता है जो flower होता है daisy flower का नाम है तो यहां पर क्या होता है कि इसमें उसी तरीके से चारो तरफ spokes बने होते हैं जिनके वो चलते हैं गोलगल पही है की तरह से और यह जा करके उस पर प्रिंट करते हैं तो यह भी इसले इसका नाम daisy के नाम से daisy printer पड़ा at the end of extensions modded metal characters are mounted और हर corner पर एक character mounted होता है जो जा करके click करके print कराता है to print the character printer rotates the wheel and when the desired character is on the print location hammer hits disk and extension hits ink ribbon against the paper to create the impression अभी क्या होता है कि जहां पर हमें जो character means हमें अगर apple लिखना है तो जिस spike spoke पे A आएगा वहां पर hammer उसको click करेगी और वो ribbon पर click हो जाएगा और ribbon पर click होने के कारण वो वहां पर print हो जाएगा तो it can be used to print graphics यहां पर ग्राफिक्स और को हम प्रिंट करते हैं जबकि वह बहुत साफ सुथरी या नहीं होते हैं slower ही काम करता है तो यहां पर हम 25 से 50 करेक्टर पर सेकेंड प्रिंट कर सकते हैं और इसका drawback यही है कि यह थोड़े से slower printers होते हैं और इनकी printing उतनी अच्छी नह होती है तो यहां पर हम लोगों ने जाना Daisy wheel printer क्या होता है इसके बाद अगर हम लोग आते हैं तो line printer लाने में लग रहा है कि हां यह ज़्यादा तेज काम करते हैं तो line printer एक बार में एक line को print करने का काम करता है यह impact printer में high speed printers कहलाते हैं और यह 500 से 3000 lines per minute को print करने की capacity रखते हैं तो character printers के comparison में line printers ज्यादा तेज काम करते हैं यह दो प्रकार के हैं यहाँ पर बताएगा है एक drum printer है drum printer को आप देख सकते हैं यहाँ पर चेतर की रूप में दिखाए गया है इस तरीके से alphabets बने होते हैं इसमें और जहां पर जो alphabets आता है अगर हमें आप पर लिखना है तो पहले line में A जिखे पर आएगा वो जा करके वहाँ पर strike हो जाएगा और A प्रिंट हो जाएगा अगली line में P जहाँ आएगा वो प्रिंट कर देगा इस तरीके से करके यह पूरी line by line एक करके प्रिंट करते हैं और यह आपके character printer से तेज काम करने वाले printer होते हैं दूसरा chain printer है chain printers में आप देखे इस तरीके से chains type की बनी ही characters की और यहाँ पर बगल में letters होते हैं और यह हम यह जो print hammer आप देख रहे हैं यह hammer जहाँ पर जो letter आता उसको click कर देता है और paper पर वो चीज़ प्रिंट हो जाती है तो यह दोनों ही printer का जो काम है कुछ एक जैसा है यहाँ प 500-3000 lines per minute को print करने की capacity रखता है और इसके साथ थोड़ा सा इसमें दिक्कत है कि यह noisy है क्योंकि hammering जल्दी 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 hammer चलते हैं और यह आवाज को create करते हैं जो की एक jaring sound होती है जो की कानों को अच्छी ना लग दे वाली sounds होती है तो यह printer कुछ इस तरीके से काम करते ह हैं लेकिन आज की दौर पर जो हमारे पास printer है वह non impact printer है non impact printer में laser printer बहुत चल रहा है laser printer ने एक पेज अपनी इधर से डाला और उधर से पूरा का पूरा पेज प्रिंट होकर किये आ गया तो laser printer non impact printer है और इनका प्रिंट करने का जो तरीका होता है वह laser beam के थूरू एक light निकलती है और उसके थूरू यह इसको प्रिंट करते हैं जाए laser beam hits the drum laser beam जो होते हैं वो drums को hit करते हैं ठीक है और यह बिलकुल एक photo photocopier की तरह से पूरी image को दूसरे paper पर ड्रॉ कर देते हैं ठीक है the image on the drum by altering electrical charge on the drum और यह पूरा का पूरा image वहाँ पर ड्रॉ हो जाती है the drum then rolls in the toner फिर वो toner के थूरू जब रोल होता है तो वह पूरी image को paper पर print कर देता है तो यहाँ पर heat और pressure होता है जिसकी वज़े से वो paper पर जाके print हो जाती है और फिर वो permanent print हो जाती है एक बार document जो drum पर charge हो चुका है जो print हो जाता है उसको हम paper print के थूरू रख सकते हैं और so dots per inches के resolution या इससे ज्यादा भी resolution में हमको printing दे सकता है तो जब resolution बढ़ जाता है तो graphics की quality बहुत अच्छी हो जाती है दूसरा है inkjet printer, inkjet printer भी एक non impact printer है और यह image को print कराने के काम में आता है खासकर image को और इसको print कराने का जो तरीका होता है इसमें क्या होता है कि इसमें ink की drops हो घोसकं का में दूस्ट कराता है यहां पर head होता है, जिसमें छोटे से nozzles बने होतैं जो ink jispray करते हैं और इंक स्प्रे इस यह इसान जो सारी चाहे पर पर प्रिंट करा सकते हैं तो यह पर क्या होता है कि यह 300 Corporal कर आ सकते हैं ब्हुत हैवी क्यालिटी के फिर्डेटर्स अविलेबिल हैं तो अब आगे आते हैं printer के बाद हमारा जो न्य औपुट उनिट है वह प्रrüजक्टर प्रजक्टर क्या होता है प्रफ dads एक ऐसा युनित होता जो वीडियो आउट पूट बनाता है किसी भी जगेपार इसको हम लोग ज्यादा तर पढ़ाने के Buddhist से या सभी त्वे Width को लप टॉपक्स को इवन आप सेटफ बॉक्स को भी कनवर्ट थे-थे घॉर इसको आप दे सकते हैं ये ब्लूटूस से भी कनेक्ट हो जाते हैं वाई-फा से भीір कłamक्त हो जाते हैं और इनको उल्टा करकर आप ौल-वाउंट पे च्छत पर लगा सकते हैं जिससे कि आप इसकी पिक्चिर्स को बहुत अच्छी तरीके से किसी वाल पर या इसके स्ट्रक्चर पर आप पिक्चर को देख सके तो यह क्लास्रूम में टीचिंग के परपस से पिक्चर्स देखने के लिए सिनेमा के परपस से या ऑफिस में किसी प्रिजेंटेशन को देने के परपस से अस्तमाल किया जाता है और आज भी बहुत इस्तमाल हो रहे हैं तो यह जो प्रजेक्टर्स आते हैं यह दो प्रकार से आते हैं पहले जो प्रजेक्टर आते थे वह एलसीडी प्रजेक्टर्स नहीं आते थे पहले जो आते थे वह डि ठीक है प्रोवाइड क्रिस्प आउटपुट यानि की बहुत ही हलके और लाइटवेटट होता है और जिनका आउटपुट होता है वो बहुत ही प्यारा होता है यहां पर क्या होता है कि यह हमारे आउटपुट को ट्रांसमिट करते है यहां से उठा करके दूसरी जिगह दिखाते है इत अलाुज द लाइट सोर्स यह लाइट सोर्स को एलाओ करते हैं which is stand up lamp to pass through the three colored crystal liquid crystal light panels जो तीन color के light panels के थूँ पास करी जाती है ठीक है और यहां पर कुछ colors some colors pass through the panels and some are blocked by the panels those images are on the screen लो कुछ colors को रोका जाता है कुछ colors को पास के जाता है ultimate हमें last में जो result मिलता है कि सामने की screen पर हमारी पूरी video pictures create होते है तो liquid crystal display वाले projectors होते हैं LCD projectors वो इस तरह के से काम करते हैं और दूसरे होते हैं digital light processing DLP projectors तो यह जो projectors होते हैं यह tiny mirrors it has a set of tiny mirrors and separate mirror which are which for each pixel of the image and thus provide high quality images so DLP projectors जो इस्तिमाल होते हैं वो high quality image के लिए इस्तिमाल होते हैं और high quality image का मतलब है कि जैसे movies और theaters में जो projectors इस्तिमाल किये जाते हैं वो DLP projectors होते हैं क्यूकि nawet quality बहुत प्यारी हूती है तो दो तो आज की डेट में आज की एरा में जो प्रोजेक्टर इस्तमाल करते हैं अब बात आती है आउटपुट उनिट में स्पीकर्स की जो की हमारे वाइस, म्यूजिक को साउंड को कम्प्यूटर से आउटपुट लाने के काम में रखे जाते हैं तो यहां पर क्या है इत रिशीव साउंड इन फॉर्म ऑफ एलक्ट्रिक करेंड और साउंड कार्ट इनको डिजिटली कनवर्ट करता है साउंड फॉर्मेट में और हमें एक अच्छी साउंड सुनाई पड़ती है तो स्पीकर भी एक आउटपुट डवाइस है और साथ ही हम ने इनपुट आउटपुट और प्रासेसिंग सारे यूनिट्स को खतम किया होप सो आपको पूरी नॉलेज मिली है और अगर आपको कोई डाउट है तो आप अपने टीचर के साथ कंसर्ट कर सकते हैं थैंक्यू कर दो कर दो आपको को इस अख विर आपको को तक बोलुट मिली है और आपको को खत्वाएसिंगू